SSLV चिन रॉकेट प्रयोगों स्री हरिकाट नेंची प्रारम वायनेटिगा मनों चोस्तो नौँ इन द्वारा भूमी मेद जर्गे ठेडालू वात आवरन परंगा आवच्चु अमेगत ए रीतिया गोडा इदी चाला क्लोस गा मौनेटर चेसी अकुरेट रिपोर्ट के विजुल्स मनों जोस्तो नौँ निंगी लोगी SSLV D1 राकेट दूस्केल्थुन दुरुस्यालू मनों मैप इंटरस्पेस द्वारा मनों कनिपिस्तों दी शार केंदर नुँची राकेट प्रयोगा नीचेसरू नदेखल नियुच्ड है और नियुक्ति नरेज को देपार पarelण के में तुक्त्र प्रतूत्य हो मेरा मनों अव्य काक्टिक नौयम्ोर्ट प्रथम चरण के सभी तंतर सामान्य कारिय करते हुए अभी अभी आपने सुना रेंज निंदेशक ने घोषना की तुटिय चरण का प्रजोलन हो चुका है तथा प्रथम चरण को प्रिथक कर दिया गया है प्रथम चरण को प्रिथक कर दिया गया है ट्रवेंडरम और प्रथम प्रथम चरण के प्रिथक कर दिया गया है अभ हम एक सो सटर किलोमिटर की उचाई पर अचुके हैं तर इस तर ग्विक शकेशन अव सिरल प्लाइवेंश देश स्वान सपरिशिंग फॉल इस तो इगनेशन second stage performance normal and then the closed interstate separation, initiation of closed loop guidance for the flight and of course the dense atmosphere and 100 km altitude has been crossed the payload fairing also has been separated यान की गती तीन देशन ब्लाव तीन पाँच किलोमिटर प्रती सेकंड प्रता होचाई दोसो अटाइस किलोमिटर that's four minutes इस घटना करम में SS2 का प्रजोलन का अल खत्म होने के बाद कई 90 सेकंड का कोस्ट पेस होगा second stage action completed current altitude is 260 km four hours four minutes 30 seconds past the launch time इसे SS2 SS3 combined coasting phase कहा जाता है इस घटना करम में अगली घटना होगी SS2 का प्रतिक करण तथा SS3 का प्रजोलन vehicle performance normal यान पूरी तरह सामाने परदर्शन करता हुआ और उपनी उद्धिष्ट कक्षा की ओर बढ़ता हुआ next flight event is the separation of the second stage which has completed its operation second stage separated now we have got the confirmation that the second stage has been separated third stage ignited right now the SSLV is in its third stage regime the carbon fiber filament wound case with 4.5 tons of HDPB based solid propellant loading SS3 will propel the rocket from 333.6 kilometers to 356.5 kilometers a significant delta V addition takes place it is about 3.7 kilometers per second that's the amount of velocity increase SS3 का प्रजुलन का एक सो बारा सकेंड का होगा इस दारान यह निर्वात प्रणोद एक सो साथ किलो निटन का इत्पन करेगा third stage performance normal इस चरण के दारान ही कक्षी स्थीतिया प्राटिकी चाह सकेंगी plus 7 minutes Singapore and Port Blair stations still tracking the action time for third stage is 112 seconds after which there will be a combined coast phase third stage action completed 3.0 अपना प्रजुलन का पूर्ण करता हुआ vehicle is in coasting presently it's the regime of coasting the third stage has completed its operation but yet to separate from the ongoing launch vehicle control for pitch, yaw and roll being provided by the velocity trimming module thrusters in about 3 minutes of coasting there is a triple velocity addition and triple altitude gain VTM will then operate and compensate for the velocity necessary for the injection of satellites and also the correct altitude भारत इस साल को आजादी के अमरित महुत्सो की तरह मना रहा है भारत के सुतंतरता के पच्छतरवे वर्षगांट में पूरे भारत में तरह तरह से इसे मनाया जा रहा है इसमें सभी ओर विकास और उननती की दिशा को दिखाया जा रहा है यह अपर इसरो में भी मनाया जा रहा है इसी उदेश के साथ मिशन न सर्फ एक नवीन प्रमोचन यान का प्रदर्शक है बलकि मिशन के उप्रा अजादी के अमरित महुत्सो को समर्पित है यह नाइन मिनिट्स पास दे लाँच टाइम कमबाइन कोस्टिंग इन प्रोग्रेस राइट नाओ यह मेशन एक और कारंट से महत्वपूर्ण है इस यान में सफर कर रहे आजादी सैट को हमारे देश के ही साथ सो पचास स्कूली चातराओं ने मिलकर बनाया है इस तरह यह मिशन महिलाओं को प्रत्साहित करते हुए वोमेन इन स्पेस के थीम को भी सहायक बन रहा है VTM Velocity Trimming Module वो टर्मिनल चरन है जो कि अंतक्षेपत की पूरी स्थितियां प्राप्त करेगा